दोस्तों आज की हमारी जो वीडियो है वो उन सभी इन्वेस्टर के लिए है जो म्यूचुअल फंड में इन्वेस्टमेंट करते हैं। दोस्तों अगर आप Small Cap में इन्वेस्टमेंट करने की सोच रहे हो या आपने Small Cap में ऑलरेडी इन्वेस्टमेंट कर रखा है तो आज की वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आज की वीडियो में दोस्तों मैं आपको Small Cap के अंदर बताऊंगा दोस्तों जो 2006 से लेकर दोस्तों 2023 तक का पूरा कंप्लीट डेटा दोस्तों एनालिसिस करके बताऊंगा। अगर आप इन्वेस्टमेंट करने को सोच रहे हो तो दोस्तों उस डेटे से आपको पता पड़ जाएगा कि कितनी वॉलेटिलिटी आपको देखने को मिल सकती है। दोस्तों कंप्लीट हम क्या करेंगे, दो हज़ार छह से दो हज़ार छह से 2023 तक में दोस्तों जितना भी डेटा है Small Cap का उसमें कितनी वॉलेटिलिटी है, कितना हमारा जो म्यूचुअल फंड है Small Cap का वो हाई गया है, कितना डाउन गया है, तो कंप्लीट बताएंगे। जिससे क्या होगा दोस्तों, अगर आप इन्वेस्टमेंट करने की सोच रहे हो Small Cap में तो आपको एटलीस्ट पता पड़ जाएगा, ठीक है, कि अगर आपको नेगेटिव फंड देखने को मिलेगा तो कितना नेगेटिव देखने को मिलेगा, अगर आपको पॉजिटिव देखने को मिलेगा तो कितना पॉजिटिव देखने को मिलेगा। यहाँ पे दोस्तों एक बात बता दूं, अभी से मैं क्लियर कर देता हूं, Small Cap मैं आपको हमेशा बोलता हूं, हर वीडियो में बोलता हूं, अगर आप लॉन्ग टाइम के लिए इन्वेस्टमेंट करोगे तो ही Small Cap बेस्ट है, नहीं तो दोस्तों शॉर्ट टाइम के लिए करोगे तो अब आपको नुकसान कर बैठोगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज की हमारी वीडियो को। तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले मैं विकास स्वागत करता हूं आपका Grow Business Finance Hub में। दोस्तों आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि म्यूचुअल फंड से रिलेटेड हर वीडियो आपको इस चैनल पर मिलता रहता है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की हमारी वीडियो को। तो दोस्तों यहाँ पे आपको कंप्लीट डेटा मिलेगा दोस्तों 2006 से लेके दोस्तों 2006 से दोस्तों 2023 तक का, ठीक है। यहाँ पे दोस्तों ये कंप्लीट Small Cap का है। अब यहाँ पे दोस्तों जो मैंने आपको बोला था कितनी वॉलेटिलिटी आपको देखने को मिलेगी, तो यहाँ पे देख लीजिए दोस्तों 2006 के अंदर क्या हुआ दोस्तों, जो हमारा हमको रिटर्न मिला है वो कितना मिला है दोस्तों, 31.5% का, ठीक है, अप गया है, बहुत अच्छी बात है। सेकंड साल में देखें दोस्तों, ठीक है, आप दोस्तों काउंट करके देखोगे ना 2006 से लेके 2023 तक का, तो आप कंप्लीट देखोगे मैंने जितने 2006 से 2023 तक का कंप्लीट जितने भी साल बीच में पड़ते हैं उनका डेटा आपके सामने है, ठीक है, भले आप काउंट करके देख लेना। तो यहाँ पे देखो 2023 में क्या हो रहा था, हमारा जो मार्केट था Small Cap का वो थोड़ा अप गया है, हमको रिटर्न मिला है 31.5 का, बहुत अच्छी बात है, इन्वेस्टर खुश होगा जिसने भी इन्वेस्टमेंट करा था। सेकंड में क्या हुआ दोस्तों, सेकंड साल में हमको जो रिटर्न मिला वो मिला 65.88% का। अब जितने भी इन्वेस्टर थे वो खुश हो गए, ठीक है, क्योंकि रिटर्न काफी अच्छा मिला है। लेकिन दोस्तों उसके ही नेक्स्ट साल जब हम रिटर्न कैलकुलेट करेंगे तो कितना नेगेटिव में गया है, माइनस में 57.5%, ठीक है, 57.5%। अब बात, अब सपोज कर लीजिए दोस्तों आपके म्यूचुअल फंड वाले सेक्शन में अगर आप एसआईपी कर रहे हो, मान लीजिए आपके दस हजार रुपये पड़ रहे हैं, ठीक है, अगर ये 57.5% अगर डाउन चले जाता है तो आप ये सोचिए कि आपका कितना पैसा डाउन में चले गया, ठीक है, 57% है दस हजार में से, ये मान लीजिए चार हजार समथिंग की आपको वैल्यू रह गई, छह हजार रुपये सीधे सीधे आपके गए। तो अगर आप Small Cap में अगर इन्वेस्टमेंट करने को सोच रहे हो ना, तो ये जो वॉलेटिलिटी है ना, इसको झेलने की पावर होनी चाहिए आप में। अगर आपने इसको झेल लिया, ठीक है, अगर हिम्मत रखी तो आपको जो फ्यूचर में रिटर्न मिलेगा ना वो इतना मिलेगा, इतना मिलेगा, आपने सोचा नहीं होगा। तो यहाँ पे देख लीजिए यहाँ पे ये तो अच्छा लगेगा 65% मिला है, लेकिन ये जो नेगेटिव मिला ना ये अच्छा नहीं लगेगा, ठीक है, क्योंकि इस वॉल्टिलिटी को कितने लोग झेल नहीं पाते हैं। लोग क्या करेंगे, इन्वेस्टमेंट करा, रिटर्न उठाया, रिटर्न उठाया, जैसे इतना डाउन जाएगा ना क्या करेंगे, पैसा निकाल लेंगे, रिडीम कर लेंगे, नुकसान में रिडीम कर लेंगे। लेकिन जब बाद में देखेंगे ना पैसा निकालने के बाद, यार रिटर्न तो मिल गया इसका, ठीक है, बाकी देख लो कितना रिटर्न मिल रहा है, पूरा हाई जा रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे देख लीजिए हमारा नेगेटिव गया है 57.5 से, लेकिन फिर ये डाउन, फिर दोस्तों ये हमारा अप गया है, अप गया है, और अप कितना गया है दोस्तों 94%, 94%। दोस्तों अगर आपको बोर्ड पे क्लियर नहीं दिख रहा हो तो साइड में मैंने इमेज दे, दे रखी है, उसमें आपको क्लियर दिख जाएगा। 94% से दोस्तों क्या गया है हमारा अप गया है मार्केट Small Cap का। तो यहाँ पे रिटर्न देख लीजिए, जिसने भी यहाँ से पैसा निकाला, ठीक है, पैनिक बन पैनिक सिचुएशन हुई, पैसा निकाल लिया, तो क्या हुआ दोस्तों, लॉस खा बैठे। अगर वेट करते थोड़ा तो 94% अच्छा खासा रिटर्न बन जाता। तो चलिए आगे चलते हैं। उसके बाद क्या हुआ दोस्तों, हमको रिटर्न मिला है 19.9% का, ठीक है, 19.9% का हमको रिटर्न मिला है। उसके बाद देखो दोस्तों वापस से मार्केट डाउन हुआ, रिटर्न कितना नेगेटिव चले गया दोस्तों, 26.7%, ठीक है। दोस्तों मैंने आपको हमेशा एक बात बोली है दोस्तों, ये मार्केट है, ठीक है, चाहे आप लार्ज कैप में इन्वेस्टमेंट करो, चाहे Small Cap में करो, चाहे मिड कैप में करो, देखो म्यूचुअल फंड हमेशा शेयर मार्केट की तरह चलता है, up down up down up down up down up down ऐसे करके। अब यहाँ पे दोस्तों ये चीज नोटिस करो, ये यहाँ है ना, तो यहाँ से सीधा यूं नहीं आ रहा है, ठीक है, ये कैसे जा रहा है दोस्तों, ऐसे जा रहा है, इसका ग्राफ ऊपर की तरफ जा रहा है। तो हमारा म्यूचुअल फंड ऐसे ही वर्क करता है। यहाँ पे देख लीजिए, अगर ये ऊंचा जाएगा ना तो दो पॉइंट नीचे आएगा ना, तीन पॉइंट ये ऊपर भी जाएगा। यहाँ पे देख लीजिए 57 का मार्केट डाउन हुआ था, तो ये दोस्तों ये कितना ऊपर आया, 94 ऊपर भी आया है, ठीक है। अब यहाँ पे ही देख लीजिए 26% अगर ये डाउन आया है ना, तो कितना ऊपर आया है, 41%, ठीक है, 41% ये अप आया है। तो यहाँ पे देख लीजिए 41 के बाद आप देखेंगे तो 87 का हमको रिटर्न मिला है, दस पॉइंट दस पॉइंट तीन का रिटर्न मिला है, 5.2 का रिटर्न मिला है, चौपन चौपन परसेंट का रिटर्न मिला है, ठीक है। अब देख लीजिए यहाँ पे चौपन परसेंट का रिटर्न मिला है। जो चीज मैं आपको बताना चाह रहा हूँ, यहाँ पे देख लीजिए मार्केट डाउन गया है 18.7% से, इसके बाद भी मार्केट डाउन गया है दोस्तों 1.5% से, ठीक है। लेकिन दोस्तों जो अप गया है वो देखो कितना गया है, 30.5 से। कहने का मतलब ये है मार्केट अगर डाउन एक पॉइंट से जाएगा ना तो दो से तीन पॉइंट अप करेगा वो। यहाँ पे देख लीजिए जितना भी है, सत्तावन से नीचे जा रहा है तो 94 पे ऊंचा आ रहा है, 26 से नीचे जा रहा है तो 87 पे ये सॉरी 41 पे ऊंचा आ रहा है। यहाँ पे देख लीजिए 18 से नीचे गया, 1.5 से नीचे गया तो कितना हो गया, अगर इस टोटल को काउंट भी करोगे ना तो कितना बैठ जाएगा, 20% मान लो टोटल राउंड फिगर में, तो भी कितना आपको ऊंचा मिल रहा है, 30% का, ठीक है। यहाँ पे 0.1% नीचे गया है तो 25% आपको हाई देखने को मिल रहा है, ठीक है। तो दोस्तों ये Small Cap की कहानी है। अब मैं आपको एक चीज और बता दूं दोस्तों, मैंने आपको एक चीज हमेशा बोली है कि अगर लॉन्ग टाइम के लिए इन्वेस्टमेंट करोगे तो आपको ग्रोथ देखने को मिलेगी। लेकिन आप बात ये करोगे कि सर सपोज कर लीजिए 2006 में हमने इन्वेस्टमेंट करा, 2006 में हमने इन्वेस्टमेंट करा, ठीक है, 2023 में हम हमारा पैसा निकालते हैं। मान लीजिए कितना साल बैठ रहा है, जो भी बैठ रहा है दोस्तों, जितने भी साल बैठ रहे हैं, कम से कम ही मान लीजिए पंद्रह बीस साल अप्रॉक्स में बैठ रहे हैं। तो सर यहाँ पे देख लीजिए, आप बोल रहे हो लॉन्ग टाइम में तो सर हमको रिटर्न अच्छा, अच्छा मिलता है, लेकिन सर ये पच्चीस पॉइंट राउंड फिगर में छब्बीस परसेंट का रिटर्न मान लीजिए, लेकिन सर अगर हम देखते हैं तीन साल बाद इसने नाइन्टी फोर का रिटर्न दे दिया, तो सर हम तीन साल बाद ही पैसा निकालेंगे ना, हम इतना पंद्रह बीस साल का वेट क्यों करेंगे? आपके दिमाग में ये वाली बात आ रही होगी, इसलिए मैं इसको भी क्लियर कर दूं। यहाँ पे मेरे भाई एक चीज़ देखो, सपोज कर लीजिए आपने एसआईपी करी कितने की अमाउंट की, कि कोई भी अमाउंट हो, चाहे एक हज़ार हो, दस हज़ार हो, पंद्रह हज़ार हो, कितना भी हो, लेकिन मेरे भाई अगर आपको रिटर्न मिला है नाइन्टी फोर परसेंट का, तो आपके कंपाउंडिंग में तो ऐड हो गया, ये कंपाउंडिंग में ऐड हो गया। सपोज कर लीजिए एक लाख रुपए है, नाइन्टी फोर परसेंट का रिटर्न मिला, मान लीजिए अप्रॉक्स में दो तीन लाख, मान लीजिए तीन लाख रुपए हो गए, तो तीन लाख रुपए आपके पास पड़ा है ना, तो अब जो नेक्स्ट ईयर आपको ब्याज मिलेगा ये वो किस पे मिलेगा, तीन लाख पे मिलेगा, ठीक है। अब जो भी आपका पैसा हुआ, अगर ये डाउन हुआ तो किस पे डाउन होगा, जितना भी आपके पास पैसा मिला है कंपाउंड वाला। तो दोस्तों अभी ये मत देखो कि ट्वेंटी सिक्स परसेंट का आपको रिटर्न मिल रहा है, ठीक है। आप ये पूरा जब कैलकुलेशन देखोगे, यहाँ से जब घूम फिर के जब आप दो हज़ार तेईस में आओगे, दो हज़ार छह से दो हज़ार तेईस में जो भी आया है उसने देखा है कि हमारा जो रिटर्न है पच्चीस परसेंट यहाँ आपको लिखा, यहाँ पे लिखा हुआ है, लेकिन ये सब जितने भी परसेंट है ना, इनकी कंपाउंडिंग को जब आप काउंट करते करते चलोगे तो जो आपकी वैल्यू क्रिएट होगी ना दोस्तों, वो इतनी क्रिएट होगी, इतनी क्रिएट होगी जितनी आपने सोची नहीं होगी। तो दोस्तों आज की वीडियो में मुझे यही बताना था। एंड दोस्तों कल मैं एक वीडियो बनाऊंगा, उस वीडियो में बताऊंगा दोस्तों अगर आप म्यूचुअल फंड में इन्वेस्टमेंट करने की सोच रहे हो, वो वीडियो रहेगी नए इन्वेस्टर के लिए। तो उस वीडियो में बताऊंगा दोस्तों कि स्टार्टिंग कैसे करी जाए जिससे आपको लॉस बिल्कुल भी नहीं हो। एक परसेंट तो छोड़ो दोस्तों, पॉइंट जीरो वन परसेंट का भी आपको लॉस नहीं हो म्यूचुअल फंड के अंदर। ऐसी वीडियो मैं आपको कल बना के बताऊंगा कि अगर आप नए इन्वेस्टर हो तो आपको किस तरीके से वो इन्वेस्टमेंट करना चाहिए, ठीक है। तो चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलते हैं हमारी नेक्स्ट वीडियो में। जय श्री श्याम दोस्तों।